सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India Anganwadi news channel की आज सुबह सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव जी ने प्रतापगढ़ जिले में आंगनबाड़ी बहनें, आशा बहनें और साथ ही शिक्षा मित्र बहनें, इन सबको लेकर के काफ़ी कुछ कहा है, भरोसा दिलाया है कि उनकी लंबित मांगों को उनकी सरकार पूरा करेगी अगर उनकी सरकार सत्ता में आती है। ऐसे में आपको बता दें कि यहाँ पर ये जानकारी पूरी देख करके जाना, क्या-क्या बातें वहाँ पर उन्होंने कही हैं, उत्तर प्रदेश की सभी आंगनबाड़ी बहनों को भी पता चलना चाहिए। साथ ही बात करते हैं इस आर्टिकल की, तो उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में ये प्रकाशित हुआ है। लिखा गया है कि किसान, शिक्षा मित्र और आशा कार्यकर्ता यानी आशा बहनें और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बहनें, इन सबको भरोसा दिया है। अभी नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर, जहाँ पर साफ शब्दों में लिखा गया कि यहाँ पर लोकसभा चुनाव प्रचार के अंतिम दिन सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने मंच से एक बड़ा वोट बैंक साधा है। किसान, युवा संघ, शिक्षा मित्र, अनुदेशक, आंगनबाड़ी आंगनबाड़ी बहनों को लेकर के भी उन्होंने कहा, जो ये शब्द आप कार्यकर्तियों का देख रहे हैं वो दरअसल आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को इंगित करता है। ऐसे में आशा कार्यकर्ती इनको भी भरोसा दिलाया है कि लंबे समय से लंबित उनकी मांगों को पूरा किया जाएगा। ऐसे में बता दें तो आंगनबाड़ी बहनें जो भी हैं वहां से रिलेटेड, जहां कहीं भी जो है यहां पर बहनें वीडियो देख रही हैं वो ध्यान से सुने। किसानों का कर्ज माफ किए जाने के साथ ही युवाओं को नौकरी भी देने का उन्होंने वादा किया है। भाजपा सरकार पर हमला करते हुए अखिलेश ने सबसे पहले किसानों की चर्चा की। पूछा, बताओ प्रतापगढ़ के किसानों आय दोगुनी हुई क्या? क्योंकि भाजपा सरकार ने कहा था चुनाव में आने से पहले कि हम सत्ता में आएंगे तो किसानों की आय को दोगुना कर देंगे। उसी भाजपा सरकार के उन बयानों को लेकर के उन्होंने निशाना साधा है। कहा है कि इंडिया गठबंधन की सरकार आने पर खाली पड़ी 30 लाख नौकरियां युवाओं को दी जाएंगी। और ये बात सत्य है, उत्तर प्रदेश में बहुत से पदों पर, लाखों पदों पर नौकरियां जो है रिक्त पदों पर पड़ी हैं। उदाहरण स्वरूप आप अपने महिला बाल विकास विभाग में आंगनबाड़ी सहायिका, मिनी, इनके ही पदों को अगर उठाकर देख लें तब भी आपको कई हजार पद मिल जाएंगे। बहुत सी मिनी मेन में बनने के लायक हो गई हैं और जैसा कि आपको पता है मिनी अगर मेन में बनती हैं तो उनको वहां पर एक सहायिका की भी भर्ती और निकलती है, तो नए पदों का सृजन भी होना है। बहुत से जगह आबादी बढ़ गई है तो और वहां पर आंगनबाड़ी सेंटर के लिए कार्यकर्तियां होनी चाहिए, जिसको लेकर के भी कोई काम पिछले लंबे समय से नहीं हो रहे हैं। इन सभी चीज़ों को लेकर के आप देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं और ऐसे तमाम विभाग हैं उन सब विभागों को मिला लिया जाए तो बताया जा रहा है कि 30 लाख नौकरियाँ अभी खाली पड़ी हैं। तो इन पर लोगों को, युवाओं को रोजगार मिलना चाहिए। लेकिन आप सबको पता है पिछले 10 सालों में उत्तर प्रदेश में कितना रोजगार मिला, कितने पेपर कराए गए और उनमें से कितने पेपर आखिरी तक पहुँचे हैं। बहुत से पेपर ऐसे रहे, बच्चों ने पास किया, सब कुछ हुआ, कई कई केसेस में तो उनको लेटर भी पहुँच गए थे, उसके बावजूद सरकार ने उन भर्तियों को रद्द कर दिया। तो ये आलम रहा, बच्चे पेपर देते हैं, उसके बाद उनको जो है वहाँ पर इन सब तकलीफों का सामना करना पड़ता है। इस सरकार ने, यानी भाजपा सरकार की मैं अगर बात करूँ तो उन्होंने पिछले 10 सालों में कोई नए पदों का सृजन नहीं किया, कोई नई नौकरी का सृजन नहीं किया, किसी नए विभाग का सृजन नहीं किया कि जिसमें नए नए लोगों को लगाया जाए। और वहीं अगर आप देखें तो सपा सरकार में अनुदेशक, सपा सरकार की देन शिक्षा मित्र, सपा सरकार में आपने देखा था कि वो चीजें यानी वो प्रौढ़ शिक्षा लागू की गई थी, उसमें आप प्रेरक लगाए गए थे। तो ये प्रेरक प्रेरक लोग आए, कौन लाया? सपा सरकार लाई, लोगों को रोजगार दिया। लेकिन बे, बेशक कुछ हो ना हो, लेकिन वो रोजगार दे रहे थे अगर इस सरकार के मुकाबले माना जाए। और हम लोगों ने बीजेपी सरकार को वोट इसलिए दिया था कि जो है सरकार ने कहा था कि हम 2 करोड़ नौकरियाँ हर साल देंगे। 2 करोड़ तो छोड़ो, 2 लाख नौकरियाँ हर साल नहीं मिल पा रही। और हमारे देश के प्रधानमंत्री जी, हमारे देश के गृह मंत्री अमित शाह जी बड़े-बड़े शब्दों में और बड़े ही जो है वो गर्व के साथ ये कहते हैं, बड़े छोटे जो भी उनके गिने चुने मीडिया कर्मी होते हैं उनके वहाँ जो है जा कर के और कहते हैं चर्चा के दौरान कि अगर जैसे ही आपका जो है न्यूज़ चैनल चल रहा है, इसके बाहर दुकान पर कोई पकौड़े तल रहा होगा, कोई ठेला लगाएगा, तो आप उसको रोजगार मानेंगे कि नहीं मानेंगे? और मीडिया कर्मी वो वो भी हाँ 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 में हाँ मिला रहा है, क्योंकि ना उसको कुछ पता ना उनको पता, और पता है अगर दोनों को तो दोनों नासमझी का बस खेल जनता के साथ खेल रहे हैं। आप जानते हैं कि बाहर ठेला लगाना और ये पकौड़े तलना ये रोजगार नहीं होता है, ये जीविका चलानी इसको कहा जाता है। समझ रहे हैं? बेरोजगारी चरम पर है, आप देख रहे हैं। मैं कहना चाहूँगा देश को जो है मजबूत हाथों की ज़रूरत है, जो युवाओं के जो है लिए भी सोचे, रोजगार की तरफ सोचे, देश की तरक्की की तरफ सोचे। कौन से पायदान पर 2013 में मनमोहन सिंह जी देश को छोड़ गए थे, 2014 के बाद नरेंद्र मोदी जी के आने के बाद आज 2024 में देश कौन से पायदान पर है, ये कहने की मुझे ज़रूरत नहीं है। अगर आप समझदार हैं तो आंकड़े खुद ही आपने देखे होंगे, बाकी तो जिनकी आंखों पर पट्टी बंधी है उनके लिए तो सब कहना ही फिर बेकार। यहाँ पर देखिएगा, इन्होंने कहा है कि चुनाव आने वाली पीढ़ी का भविष्य तय करेगा, इसीलिए जो संविधान बदलने निकले हैं हम उन्हें बदलना होगा। अखिलेश यादव की सभा में कई युवा पंडाल के पाइप पर चढ़ गए थे। संबोधन के दौरान अखिलेश यादव उनसे रूबरू हुए तो एक युवक हाथ से पाइप पकड़कर हवा में आगे चलने लगा। अखिलेश यादव ने उसे दोनों हाथ से पाइप पकड़ने के लिए सचेत किया।
इतनी ज़्यादा भीड़ इनकी रैलियों में हो रही है। उत्तर प्रदेश की जनता इस बार बदलाव जरूर मांग रही है। जैसा कि आप सबको पता भी होगा, इस बार वो आलम नहीं है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जो है वहाँ पर शब्दों का जाल या फिर उनका एक जो छवि था 2014 में, जिस तरीके से जनता नरेंद्र मोदी जी को प्यार सम्मान सब दे रही थी, लेकिन समय के साथ उन्होंने उस प्यार सम्मान को वो बना करके बराबर नहीं रख पाए। क्योंकि अगर आप एक बार जुमला दोगे, दो बार जुमला दोगे, बार बार जुमले पर जुमले आएंगे तो कभी ना कभी तो वो चीज़ें लोगों को चुभेंगी। और यही एक सत्य वजह है कि जो लहर 2014 में बीजेपी की बनी थी वो इस बार 2024 में देखने को नहीं मिली। इस बार कांटे की टक्कर हुई है, लोगों का अपना तरह तरह से कहना है, लेकिन फिर भी सरकार किसी की भी बने, हमें चाहिए हमारी आंगनबाड़ी बहनों का भला किया जाए। बाकी आंगनबाड़ी बहनों, आप खुद समझदार हैं। उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ सरकार ने भी आपसे 2017 में खूब वादे किए थे, भर भर के किए थे, और पिछली सपा सरकार को कोसते हुए भी जो है आपके डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने लेटर भी लिखा था। लेटर आपने आंखों से खुद देख खुद देखा है, पढ़ा है। उसके बावजूद आप सब भाई बहनों को पता है कि क्या आलम चल रहा है। इस वीडियो को लेकर के भी काफी लोग कहेंगे सपा के गुण गा रहे। नहीं भाई, हम बीजेपी सरकार के दिए गए बार बार के जुमले, आंगनबाड़ी बहनों से बार बार किए गए वादे और उनको पूरा ना करने की वजह से देश की, प्रदेश की जो हमारी जनता है वो खपा है। इस वजह से वो ऑप्शन तलाश रहे। जैसे 2014 में पिछली सरकारों से त्रस्त थे तो उनको चुना था, मौका दिया था, लेकिन उन्होंने भी बहनों का भला नहीं किया। आज भी आपको पता है आंगनबाड़ी बहनें अपनी मेहनत की गाढ़ी कमाई लगा करके बेचारी कोर्ट से केस लड़ती हैं, जीत जाती हैं, सुप्रीम कोर्ट से जीत करके बैठी हैं, हाई कोर्ट से भी जीत गई, लेकिन उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ सरकार बहनों को ग्रेजुटी का लाभ देना तक मुनासिब नहीं समझती। आंगनबाड़ी बहनों को ये हमारी सम्मानजनक मानदेय और उनकी सेवा शर्तों में सुधार का जो झांसा दिया था 2017-18 में चुनाव के दौरान, वो तो जुमला ही निकला। लंबा समय बीत गया, 2024 चल रहा है और उसको तो सरकार ने नहीं किया। लेकिन सरकार के पास एक अच्छा समय था आंगनबाड़ी बहनों का वोट साधने के लिए। उधर नरेंद्र मोदी जी वोट साधते नजर आते रहते हैं। अभी हाल ही में उन्होंने कहा था इंटरव्यू में कि जो कि अपने ही जो किए गए एक मीडिया कर्मी के साथ उनका रहा, बाकी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस तो करते ही नहीं है, ये तो एक सत्य है ही। बाकी उन्होंने कहा कि जहां आंगनबाड़ी खड़ी वहां सरकार खड़ी, ऐसे ऐसे शब्दों का वो प्रयोग कर रहे। वहीं उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ जी आंगनबाड़ी बहनों को ग्रेजुटी का लाभ देना उनके लिए एक ये रामबाण साबित होता। कोर्ट से तो हम सब जीत ही चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट भी अगर सरकार जाए तब भी वहां भी हम लोग जीतेंगे, क्योंकि फैसला सरकार दे चुकी है एक बार। वहीं अगर बात करें उत्तर प्रदेश की, तो यहां सरकार अब डबल बेंच चली गई। हम लोग जीत गए थे तो सरकार से चार महीने का समय दिया गया, जवाब मांगा गया, सरकार ने नहीं दिया, चार महीने से ज्यादा बिता दिए फिर भी जवाब नहीं दिया। उसके बाद सरकार अब डबल बेंच चली गई, यानी अभी मामला हाई कोर्ट में ही रहेगा, उत्तर प्रदेश में ही रहेगा, लेकिन वो डबल बेंच पर उसकी सुनवाई होगी, यानी दूसरा फिर से वही केस डाला जाए, लड़ा जाए, यही सब फिर किया जाएगा। ये क्या है? ये सिर्फ आंगनबाड़ी बहनों को परेशान करना ही तो है, गरीब महिलाओं को, नारी शक्ति को। क्या इससे नारी सशक्तिकरण होगा? बहनें चौंतालीस सौ पाँच हज़ार रुपये पाती हैं और अपने हक के लिए वो कोर्ट कचहरी के भी चक्कर काटती हैं। सोचिए जरा, सरकार का तो वाहवाही तब होता जब सरकार बहन कोर्ट ने जब जीत दे दी है तो सरकार उसको अपने चुनावी रूप से भी देख सकती थी, बहनों को उसका लाभ देती ग्रेजुटी का और बहनों का दिल जीत लेती। पिछले किए गए वादे जो पूरे नहीं किए हैं, कम से कम उस पर एक ये मिट्टी डालने जैसा, पर्दा डालने जैसा होता। लेकिन सरकार को जैसे मानो आंगनबाड़ी के वोट से कोई फर्क ही नहीं पड़ता। इस वजह से सरकार ने इस बार भी चुनाव के दौरान भी आंगनबाड़ी बहनों को हमारी नजरअंदाज कर दिया और एक बड़े रूप में नजरअंदाज किया। वहीं देश के प्रधानमंत्री जी समझते हैं, वो आंगनबाड़ी बहनों की ताकत को जानते हैं और वो वोट साधने का प्रयास कर रहे हैं। वो कह रहे हैं जहां आंगनबाड़ी खड़ी वहां सरकार खड़ी। क्या सरकार को आखिर कहने की नरेंद्र मोदी जी को जरूरत पड़ी थी? नहीं, वो समझते हैं आंगनबाड़ी की ताकत क्या है। वो गांव-गांव हैं, वो गली-गली हैं, इस वजह से। लेकिन हमारे योगी जी को मानो जैसे उनको पता है कि चुनाव तो हम ऐसे ही जीत लेंगे, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जो जनता है वो किस हिसाब से वोट डालती है वो तो उनको पता है। और यही एक वजह है कि आंगनबाड़ी के चिल्लाने से शायद योगी जी को फर्क नहीं पड़ा। और ये मेरे हिसाब से तो मास्टर स्ट्रोक रहता बीजेपी सरकार का यूपी में कि आंगनबाड़ी बहनों को वो ग्रेजुटी का लाभ देते और चुनावी रैली में जमकर के हल्ला बोलते। लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं कि वो समय की बदलाव की मांग समझो या जो भी समझो, यही सब चलता नजर आ रहा। इसीलिए अब बहनें और लोग एक दूसरा ऑप्शन प्रदेश में तलाश रही। इधर आप देख रहे हैं जो विपक्षी पार्टियों में जैसे सपा हो गई, कांग्रेस हो गई, इन्होंने आंगनबाड़ी बहनों की मांगों को अपने एजेंडों में भी जगह दी। वहीं बीजेपी सरकार ने आंगनबाड़ी को कहीं पर भी जगह नहीं दी। आपको पता है न, केंद्र को भी लेटर लिखे गए थे राजस्थान से कि जो है आंगनबाड़ी की मानदेय के मुद्दों को, मानदेय वृद्धि को बीजेपी सरकार अपने वचन पत्र में शामिल करे, लेकिन बीजेपी सरकार ने शामिल नहीं किया था, जिसका खूब विरोध ऑल इंडिया ने भी किया और हर जगह आंगनबाड़ी संघों ने भी किया। वहीं पर आप देख रहे हैं और वही एक वजह है कि आंगनबाड़ी बहनों का वोट साधते प्रधानमंत्री जी नजर आए, क्योंकि उनको पता होगा कि उनसे गलती हुई है। अगर वो घोषणा पत्र में आंगनबाड़ी को लेकर के कुछ लिख देते तो बहनों का भरोसा शायद उन पर फिर एक बार बना रहता। लेकिन बार-बार छलावे से तो बेहतर है एक बार जो है यहाँ पर बद, जो बदलाव की तरफ अग्रसर हो। ऐसे में आप देख रहे हैं यहाँ पर ये सब चीजें देखने को मिल रही हैं। तो अब आंगनबाड़ी बहनों को जो इस समय नजर आ रहा है वो है विपक्ष।
जो भी इनका कांग्रेस है, सपा है, यानी अदर स्टेट में और और यूनियन है जिनका अपना कांग्रेस के साथ में गठबंधन चल रहा है, उस ओर बहनें जो है अग्रसर हो रही हैं। रीज़न यही है कि उन्होंने अपने वचन पत्र में आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय वृद्धि को जगह दी है और साफ जगह दी है। ये नहीं कहा हम आपका सम्मानजनक मानदेय करेंगे, उन्होंने कहा हम आपका मानदेय दो गुना करेंगे, डबल करेंगे। तो दो गुना करेंगे तो ये समझ में आता है। लेकिन यूपी में बीजेपी सरकार ने सम्मानजनक का झांसा दिया और अंततः पंद्रह सौ रुपये बढ़ाए, शर्तें लगाई, पीएलआई दिया, मानदेय दिया ही नहीं। वो मानदेय नहीं, वो प्रोत्साहन राशि है। अब आप देखिए कैसे कैसे हमारी बहनों के साथ क्या क्या किया गया, वो सब आपके सामने ऑल इंडिया ने बयां किया है। इसलिए नहीं किया है कि मैं किसी पार्टी का सपोर्टर हूं, वो इसलिए कर रहा नहीं। मुझे क्या, मुझे क्या अखिलेश यादव अपने वहां कार्यालय बुलाएंगे या हमारा सम्मान करेंगे? कौन पूछेगा हमको? हमको क्या मतलब इन सब चीज़ों से, लेकिन हमें हमारी बहनों से मतलब है और मैं अपना काम जो है वो बस जिम्मेदारी से कर रहा। मैं बहनों को हमारी अपनी अंधेरे में नहीं रख सकता बार बार। मैंने दो बार सरकार पर भरोसा किया और मैंने हमेशा से यही चीज़ें कही, सब सरकारें एक जैसी निकल करके आ जाती हैं, किसी ने बहनों को कुछ नहीं दिया। लेकिन देखा जाए उत्तर प्रदेश में तो सपा ने भी दिया है, हज़ार रुपये सपा की ही देन रहे हैं, आप सबको पता है ये बात। आठ सौ रुपया और दो सौ रुपया ये सपा की देन रहे थे। मानदेय स्वरूप जो उत्तर प्रदेश में सरकार ने दिया योगी जी ने, वो पाँच सौ रुपये बस दिए हैं। ध्यान रखना, जो पंद्रह सौ आज आप पा रहे हैं उसमें हज़ार रुपये तो पहले वाले ही आते थे, जिसमें आठ सौ और दो सौ दोनों बार सपा सरकार की देन रही थी। वहीं पाँच सौ जो अभी जो बढ़ाए गए थे पिछली बार, वो योगी जी के थे। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही पंद्रह सौ जो बढ़ाए योगी जी ने, वो प्रोत्साहन स्वरूप वो आज भी बहनों को नहीं मिलता और उसको लेकर के वसूलियां भी बहनों से होती हैं। अधिकारी पीएलआई का पैसा लगाने के नाम पर बहनों से पैसे भी ऐंठते नजर आते हैं, बहनें इसकी शिकायत भी करती नजर आती हैं और कई बहनें डर की वजह से शिकायत भी नहीं करती। किससे करें? विभागीय लोग वही जिम्मेदार जिनसे शिकायत करेंगी वही उनके ऊपर जांच करके कार्रवाई कर देंगे, तो उसके डर से वो चुपचाप शोषण करवाती हैं। तो ये पीएलआई एक शोषण का जरिया सरकार ने छोड़ दिया, अन्यथा बहनों को हमारी चाहिए था कि सरकार मानदेय में वृद्धि करती, जिसके लिए बहनों को किसी का मुंह ताकना नहीं पड़ता, अधिकारियों से बार-बार कहना नहीं पड़ता। आज भी आप देख रहे हैं अपने पीएलआई को लेकर बहनें काफ़ी परेशान रहती हैं। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके सामने हैं। मैं कहना चाहूँगा उत्तर प्रदेश सरकार योगी आदित्यनाथ जी से, सत्ता में आप दो बार रहे हैं, इस बार आंगनबाड़ी को नज़रअंदाज किया, अगर आप दोबारा भी सत्ता में आते हैं तो अब की बार कृपया नज़रअंदाज ना करें तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि इन महिलाओं की तरफ भी ध्यान दिया जाए। ये नारी शक्ति हैं, बे, बेशक आप इनको नहीं समझ रहे हैं, आप उनकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं कि उन्होंने जीवन भर कितना मेहनत किया, काम किया और आज भी वो करती हैं। कोरोना जैसे हालातों में उन्होंने कितना काम किया, वो चीज़ें शायद गवर्नमेंट भूल गई। और यही समय होता है कि आपकी अच्छाइयाँ लोग भूल जाते हैं, लेकिन आपकी बुराइयाँ लोग याद रखते हैं।
अब अच्छाइयाँ बहनों की आप सबको पता है, कोविड जैसे काल में बड़े-बड़े अधिकारी बड़ी-बड़ी सैलरी उठाने वाले घरों में आराम करते थे और बहनें हमारी सर्वे करती थीं अपनी जान जोखिम में डालकर। ये कड़वा सत्य है जिसको लेकर के हमारे देश के प्रधानमंत्री जी तब भी बड़ी-बड़ी बातें कर रहे थे और वो सत्य था। वो बड़ी-बड़ी बातें कह लो या उसको सत्य कह लो, लेकिन वो सत्य था कि आंगनबाड़ी कोरोना योद्धा थी और वो रहीं। लेकिन आज भी आपको पता है सच्चाई क्या है। उसी काम के एवज में सरकार ने जो मेहनताना देने का वादा किया था बीजेपी सरकार ने, वो मेहनताना भी आज तक आंगनबाड़ी बहनों को उस काम के बदले नहीं मिला। ये भी एक कड़वा सत्य है। आज भी उत्तर प्रदेश की आंगनबाड़ी बहनें वो कोविड नाइन्टीन के समय किए गए कार्य का जो पीएलआई प्रोत्साहन जो मिलना था पैसा, वो पैसा आज भी बहनें मुंह ताकती नजर आती हैं अधिकारियों के, आज भी उनको भुगतान नहीं हुए हैं। ये एक कड़वा सत्य है। तो आप देखिए कितना शोषण बहनों का लंबे समय से अभी हो रहा है अच्छे दिनों की तलाश के एवज में। अब उम्मीद है आप लोग जो है समझदार हैं और अपनी समझबूझ का इस्तेमाल करेंगे। बाकी ऑल इंडिया किसी को किसी भी पार्टी के लिए सपोर्ट करने के लिए इंगित नहीं करता। जो सत्य है वो आपके सामने है। ये जो आर्टिकल आप देख रहे हैं, ये पार्टी ने प्रचार प्रसार के दौरान प्रतापगढ़ में अपना जो कहा है ये वो है, और किसने क्या कहा है वो दिखाना हमारा कर्तव्य है, ना कि किसी एक ही सरकार को लेकर के बार-बार चीज़ों को दिखाना। तो विपक्ष भी क्या कह रहा, पक्ष भी क्या कह रहा, वो सारी चीज़ें दिखाई जाती हैं और वही मैं कर रहा हूं। अब इसको लेकर के काफ़ी लोग कहेंगे ये उनको लेकर के बोल रहे हैं, इनको लेकर, भाई मैं किसी को लेकर के नहीं बोल रहा, मैं जो सच है वो बोल रहा, और सच जो है वो आपके सामने है। कड़वा बेशक हो लेकिन है, है यही। हमारी सरकार उत्तर प्रदेश की अगर चाहती तो ग्रेजुटी का लाभ दे देती, क्योंकि हम लोग हाई कोर्ट से जीते, सुप्रीम कोर्ट में भी केस जीता पड़ा हुआ है लोगों का, तो अब आंगनबाड़ी मामले में ही तो अब सरकार जानती है कि ये देना पड़ेगा, लेकिन सरकार टाइम बस खींच रही है, बर्बाद कर रही बहनों का। वो समझते हैं कि आंगनबाड़ी लोग कितना पैसा आखिर लगा लेंगी, बार बार इनको परेशान करेंगे, डबल बेंच करेंगे, डबल बेंच पे भी जब अगर कुछ नहीं होगा तो सुप्रीम कोर्ट में केस डाल देंगे। भाई होगा सब, अभी सुप्रीम कोर्ट नहीं पड़ा, अभी डबल बेंच पर सुनवाई होगी, यानी जहां था केस हाई कोर्ट में वहीं पर दोबारा केस पड़ेगा और दोबारा सुनवाई होगी, डबल बेंच होगा। उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट भी गवर्नमेंट चाहे तो जा सकती है, बहनें कहां कहां तक जो है पैसा लगाएंगी, शायद यही सोच करके गवर्नमेंट जो है वो कर रही है, बस परेशान करने के लिए। अन्यथा योगी जी को चाहिए था इन नारी शक्ति का सम्मान स्वरूप इनको सशक्त करते, इनको ग्रेजुटी का लाभ देते, क्योंकि रिटायरमेंट का तो आप चवन्नी भी बहनों को नहीं दे रहे हैं, और उल्टे कोविड जैसे काल में जो है बहनों को खाली हाथ हजारों की तादाद में उत्तर प्रदेश में आपने घर बैठा दिया, जबरन बासठ वर्ष में सेवानिवृत्त करके बैठा दिया, जबकि पहले पैंसठ वर्ष में हमारी बहनें रिटायर होती थी। वहीं देश के प्रधानमंत्री जो पैंसठ साल से ऊपर हैं वो और उनके जैसे और भी लोग जो बार बार मौके पर मौके मांग रहे हैं, और हमारी बहनें जिनको अपना घर का परिवार का पेट पालना है, गरीब जनता, कर्मचारी, अधिकारी, ये वर्ग, ये लोग अगर अपना सेवा काल बढ़ाने के लिए कहें तो उनको जल्दी से जल्दी रिटायर करने का योजना गवर्नमेंट बनाती है और रिटायर करके घर बैठा देती है। और उनको मौके पर मौके चाहिए, हमको एक बार और वोट दो, हमको एक बार सत्ता में लाओ, वो मौके मांग रहे आपसे। और आप क्या कर रहे हैं? आप कर्मचारी वर्ग को जबरन रिटायर करके घर बैठा रहे। अरे बहनें हैं बेचारे, ये कर्मचारी लोग हैं, इनका भी परिवार है, इनको भी परिवार के खर्चे चलाने, ये कौन सा अपना साम्राज्य खड़ा करेंगे? इनको तो दो वक्त की रोटी चाहिए। ये रोटी के लिए आपसे बस काम मांग रहे हैं, काम, और जो कि आपको पता है शिक्षा, रोजगार, ये सरकार और स्वास्थ्य, ये सरकार की प्राथमिकताओं में है जनता को देना। लेकिन सरकार दे क्या रही है? सरकार धर्म परोस रही, जाति परोस रही, ये चीजें परोसी जा रही हैं देश में, जो कि गलत है। जो पढ़ा लिखा है वो समझ रहा, जो नहीं है वो नहीं समझ रहा। लोगों का इस, इस कदर ब्रेन वॉश हो गया है, कहना ही सब बेकार। और ये ब्रेन वॉश का सिलसिला कोई आज पहली बार नहीं है, ये बातें 2017, 2015 उस टाइम से जो है निकल करके आ रही हैं। 14, 15, 16 के टाइम से खूब वायरल थी उस टाइम पर कि लोगों का ब्रेन वॉश होगा, और देख रहे हैं 2024 में आते आते किस कदर ब्रेन वॉश लोगों का हो चुका। आज के इस वीडियो को दोस्तों यहीं तक रखते हैं और उम्मीद करते हैं कि आज का ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। अगले वीडियो में दोपहर को आप सबको जल्दी मिलेंगे।